स्वागत है आप सभी का exams with MS YouTube channel पर और आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं Class 12th इंग्लिश का पेपर। तो, तो ये पेपर प्री बोर्ड परीक्षा 2021 में पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं कि इस क्वेश्चन पेपर में कौन-कौन से प्रश्न आए हैं। इसी की सहायता से हम अपनी बोर्ड परीक्षा फाइनल एग्जाम इंग्लिश पेपर की तैयारी कर सकते हैं। तो 100 नंबर का पेपर है, इंग्लिश सब्जेक्ट्स 3 घंटे 15 मिनट आपको मिलते हैं। पता है यहाँ पर कुछ जनरल, जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, कुछ निर्देश दिए हुए हैं, इनको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद सेक्शन ए पे चलते हैं। सेक्शन ए पे आपको एक्सप्लेनेशन वाला क्वेश्चन मिलेगा जो कि 10 नंबर में पूछा जाता है। ये आपके प्रोज से होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे explain with reference to the context any of the any one of the following passages. एक पैसेज ए या बी में से किसी एक पैसेज का आपको रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन करनी है। तो यहाँ पर दो पैसेज दिए हैं, इनको ध्यान से देख लीजिए कि कौन से पैसेज पूछे गए हैं प्री बोर्ड में। ये बोर्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अगला प्रश्न है हमारे पास कि answer any one of the following questions in not more than 30 words. एक क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है और केवल 30 शब्दों में, 30 वर्ड्स में, 30 वर्ड्स में लिखना है। तो why were these children described as refugees, ये एक प्रश्न है। दूसरा क्वेश्चन है कि what does the abbreviation DORA stands for. और नेक्स्ट क्वेश्चन है how many people, how many people left Pakistan and why. ये आपके चैप्टर से क्वेश्चन है, ये चैप्टर्स आपने पढ़े होंगे, ये वहां से प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फिल इन द ब्लैंक्स, खाली स्थान, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। यहाँ पर आप देख लीजिए आपके चैप्टर के अनुसार ये रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। ये 4 वर्ड्स दिए हुए हैं, यहाँ पर उचित शब्द का चुनाव करना है आपका कि कौन सा वर्ड यहाँ पर भरा जाएगा, वही आप यहाँ पर भरेंगे। 4 नंबर का ये प्रश्न होगा। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि कौन से प्रश्न वहां पर दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नेक्स्ट हमारे जो फिलिंग इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं, 3 और दिए हुए हैं। यहाँ पर आप इनको देख लीजिए क्या भरा जाएगा। यहाँ पर ब्रैकेट में वर्ड्स दिए गए हुए हैं, इन्हीं वर्ड्स में से कोई एक वर्ड आपको खाली स्थान में भरना होगा। समझ सकते हैं आप, यहाँ पर जो 4 वर्ड्स दिए हैं इन्हीं में से सही वर्ड का चुनाव करके, सही शब्द का चुनाव करके इस खाली स्थान में आपको भरना है। इसी तरह से यहाँ पर इन वर्ड्स में से चुन के भरना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है answer any two of the following questions in about 30 words. दो प्रश्नों का उत्तर आपको 30 शब्दों में लिखना है। पहला प्रश्न है what was, uh, what were Sanku's feelings before stealing the watch. घड़ी चुराने से पहले सनकू की भावनाएं क्या थी, सनकू कैसा महसूस कर रहा था। अगला क्वेश्चन है why had the astrologer left his village, ज्योतिषी ने अपना गांव क्यों छोड़ दिया था। और when was the child missed from his parents, और बच्चा जो था, एक चैप्टर है ये, बच्चा कब अपने माता पिता से बिछड़ गया था। तो ये तीन प्रश्न हैं, दो प्रश्नों का उत्तर आपको तीस शब्दों में लिखना है। अगला प्रश्न है हमारे पास, explain with reference to the context any one of the following. Stanza दिए हैं यहाँ पर, पोएट्री की यहाँ पर आपको एक्सप्लेनेशन करनी है। दो स्टैंजा दिए हुए हैं, एक स्टैंजा आपका ए है और एक स्टैंजा बी है। किसी एक स्टैंजा का आपको रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट के साथ साथ आपको इसको एक्सप्लेन करना है, कविता की व्याख्या करनी है, पोएट्री के पार्ट की व्याख्या करनी है। एक स्टैंजा हमारा ये है और दूसरा स्टैंजा बी जो है वो ये है, इनकी आपको एक्सप्लेनेशन करनी है रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट के साथ। ठीक है, रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट में आपको क्या लिखना होगा कि किस चैप्टर से लिया गया है और कौन इसके राइटर हैं, कौन इसके पोएट हैं। ठीक है, कौन पोएट है इसके, कविता है ना तो इनके पोएट होंगे। अगला प्रश्न है हमारे पास, write the central idea of any one of the following poems. किसी एक का आपको केंद्रीय भाव लिखना है, कविता का सेंट्रल आइडिया लिखना है। आपको तीन कविताएं दी हुई हैं, ट्रू ब्यूटी दिया हुआ है, एलिमेंट दिया हुआ है और ऑन his blindness दिया हुआ है। ठीक है, किसी एक का सेंट्रल आइडिया आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास कि write the definition of any one of the following figures of speech with two examples. किसी एक का आपको, किसी एक अलंकार का आपको परिभाषा लिखना है और उसके दो उदाहरण भी देने हैं। सिमाइल का आप लिख सकते हैं, ऑक्सीमोरॉन का लिख सकते हैं और एपोस्ट्रोफ का, एप, एपोस्ट्रोफी का लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे सेक्शन बी स्टार्ट हो गया है जहाँ पर हमको ग्रामर मिलेगी। चलिए देखते हैं कि ग्रामर में कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। तो ग्रामर में सबसे पहला जो प्रश्न हमारा पूछा गया है वो है change any one of the following sentences into indirect from direct speech. Direct से आपको इनडायरेक्ट में बदलना है। You said to me I am much tired. ठीक है, दूसरा है the master said to the servant don't you ever try to cheat me. ठीक है, किन्हीं किसी एक का आपको किसी एक को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलना है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अगला प्रश्न जो है हमारे पास वो है combine any one of the following sentences as directed within the brackets. Combine करना है या कन्वर्ट करना है, इस सेंटेंस को आपको सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। ये जो सेंटेंस आपको दिख रहा है अंडरलाइन, इसको आपको सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। दूसरा है this is an old building I lived here for many years. इसको आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना है। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि हमारा सी क्वेश्चन ग्रामर का। सी क्वेश्चन क्या कहता है? सी क्वेश्चन कहता है transform any one of the following sentences as directed within the bracket. जैसा कि ब्रैकेट्स में बताया गया है उसी हिसाब से आपको वाक्य को परिवर्तित करना है।
My dress is the most beautiful of all dresses, ठीक है, इसको पॉजिटिव डिग्री ऑफ कंपैरिजन में बदलना है। और दूसरा है who can hate small children, इसे आपको अफर्मेटिव सेंटेंस में बदलना है। अगला प्रश्न है हमारे पास, correct any two of the following sentences, वाक्यों का शुद्धिकरण आपको करना है। दो सेंटेंस का, दो सेंटेंस का आपको पंक्चुएशन करना है, शुद्धिकरण करना है, ठीक है, करेक्ट करना है। This is a blunder mistake, mistake लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पे देखिए मीनिंग ही गलत है, इसको आप सही कर सकते हैं। If he will ask me I will help him, और ए क्या लिखा हुआ है, अमला इज प्यूबिक रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, कमला है क्या अमला है जो भी हो। ही रन्स वेरी फास्टली, ठीक है, ही रन्स वेरी फास्ट होना चाहिए, ही रन्स वेरी फास्टली नहीं होता। तो दो सेंटेंसेस का आपको, दो सेंटेंसेस को आपको करेक्ट करना है। आपने ग्रामर पढ़ी होगी अच्छे से तो आप इसको बहुत ही चुटकी बजाते हुए, चुटकी बजाते हुए करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि है use any three of the following idioms and phrases. वाक्यों, मुहावरों, लोकोक्तियों का प्रयोग करते हुए अपना खुद का वाक्य आपको बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, fall short of, by and large, by fits and starts and to set aside और टू कीप अवे। इन ईडियम्स और फ्रेसेस का यूज करते हुए आपको अपने सेंटेंस में यूज करके दिखाना है और इनका अर्थ भी लिखना है। इनकी मीनिंग लिख दीजिए और इनका वाक्यों में प्रयोग करके भी आपको दिखाना है किसका, किन्हीं थ्री ईडियम्स और फ्रेसेस का। द फॉलोइंग वर्ड्स, आपको विलोम शब्द लिखना है, कन्विक्ट का लिखना है, वर्च्यू का लिखना है, बून का लिखना है। नेक्स्ट है हमारे पास write synonyms of the following words. Synonyms मतलब पर्यायवाची शब्द लिखना है, क्वीर का लिखना है, बारन का लिखना है और निम्बल का लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है substitute one word for the expression. एक वाक्य, पूरे एक सेंटेंस के लिए आपको एक वर्ड देना है। That which can't be taken back. दूसरा है that can be left, that can be felt through senses. और a book containing words arranged in the alphabetical order with their meanings, ठीक है, तो इसको तो डिक्शनरी कहते हैं। तो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आपको करना है कि पूरे सेंटेंस के लिए आपको एक शब्द लिखना है। अगला क्वेश्चन जो हमारे पास है, use the following, use the following words in sentences of your own so as to bring out the difference in their meanings. ये देखिए मिलते जुलते शब्द हैं। अब इनका, इनका पहले आप अर्थ लिख दीजिएगा, मीनिंग क्या है इनकी, और फिर इन मीनिंग्स में अंतर क्या है इसको आपको समझाना पड़ेगा एक एक वाक्य प्रयोग करते हुए। एक वाक्य में आप ये यूज़ करना और दूसरे वाक्य में आप ये यूज़ करेंगे। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि वहाँ पर कौन से प्रश्न पूछे गए हैं।
तो यहाँ पर अब स्टोरी दी हुई है, translate the following into English. यहाँ पर आपको इस पूरे पैसेज का अनुवाद करना है इंग्लिश में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, बचपन एक ऐसी अवस्था है जब जिम्मेदारियाँ कम होती हैं, जब जीवन में चीज़ें नित्य नए रूप में सामने आती हैं और जब किसी को वर्षा या बर्फ़ में खेलने जैसे साधारण कामों में आनंद मिलता है। लेकिन बच्चा अपनी इच्छा अनुसार कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र नहीं होता। वह अपने को लगातार यही सुनते हुए पाता है कि यह काम मत करो, वह काम मत करो, आगे गलती हो जाने पर उसे दंड भी मिलता है। जब युवा होकर वह अपनी आजीविका कमाने लगता है तब वह विद्यालय और माता पिता के अनु, अनुशासन से मुक्ति पाता है, लेकिन साथ में उसे अपने पारिवारिक, सामाजिक एवं व्यावसायिक उत्तरदायित्वों को भी स्वीकार करना पड़ता है। तो अच्छी स्टोरी है, अगर आपको ट्रांसलेशन अच्छे से आता है तो आप कर देंगे इसको। अगला क्वेश्चन है राइट एन एसे। भैया निबंध आ गया है, निबंध कितने नंबर का है? निबंध हमारा बारह नंबर का है। तो निबंध बारह नंबर का क्या कहता है, कितने टॉपिक दिए हुए हैं यहाँ पर? एक, दो, तीन, चार, पांच टॉपिक दिए हुए हैं। पहला टॉपिक क्या दिया हुआ है? इंपॉर्टेंस ऑफ लिटरेचर, साहित्य का महत्व, इस पे आप निबंध लिख सकते हैं। दूसरा है वुमेन इन इंडियन पॉलिटिक्स, भारतीय राजनीति में आ, महिलाओं का क्या स्थान है, इस पे आप लिख सकते हैं। Role of social media in our life, social media के बारे में पूछा गया, सोशल मीडिया पे ऐसे आप लिख सकते हैं, यूट्यूब, फेसबुक, गूगल, ट्विटर, ठीक है, इंस्टाग्राम, तमाम को हेडिंग्स डाल के आप लिख सकते हैं। A visit to a historic place, ठीक है, किसी ऐतिहासिक स्थान पर आप गए और वहाँ आपने क्या देखा, क्या अनुभव रहा, उसके बारे में आप निबंध लिख सकते हैं। योर फेवरेट राइटर, अपने प्रिय लेखक के बारे में आप निबंध लिख सकते हैं। अगला अब भैया है अनसीन पैसेज। अनसीन पैसेज क्या होता है कि आपको ऐसा पैसेज दे दिया जाता है जो आपने कभी ना देखा हो ना पढ़ा हो, ठीक है। तो अनसीन पैसेज में ये पूरा पैसेज पढ़ लेना अच्छे से, और इसके नीचे जो दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं छः नंबर के होते हैं, इनको आपको सॉल्व कर देना है। तो ये ये जो क्वेश्चन के आंसर होते हैं ये आप पैसेज को एक दो बार ध्यान से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे तो इसी पैसेज में आपको इनके आंसर मिल जाएंगे। ये जो पैसेज दिया हुआ है इसी में आपको इसके आंसर मिल जाएंगे। तो ये था पूरा वीडियो, उम्मीद करते हैं पसंद आई होगी ये video. Thanks for watching and listening me. Board परीक्षा की तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसकी प्रैक्टिस कर लेना, इसको अच्छे से हल कर लेना। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मन में कोई कमेंट हो तो आप वहां पर लिख सकते हैं। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Subscribe ज़रूर कर देना। Thank you and bye bye.